एवरीवन, मैं EKTA SINGH अपने YouTube channel Kamlaapati biology classes में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी के लिए क्लास-12th के फ़र्स्ट चैप्टर का पार्ट थ्री वीडियो लेकर आई हूँ। और मेरे पार्ट टू वीडियो में मैंने आपको पौधों में अलैंगिक जनन यानी कि कायिक जनन के बारे में पढ़ाया था, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आज पार्ट थ्री में मैं आपको सेक्सुअल Reproduction यानी कि लैंगिक जनन के बारे में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो मेरी आज की वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, जिससे एक भी पॉइंट आपसे Miss ना हो सके। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और सभी स्टूडेंट्स तक वीडियोस को शेयर कर, करें। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो अब स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ टॉपिक नेम डाल रखा है सेक्सुअल Reproduction, इसे हिंदी में लैंगिक जनन कहते हैं। ठीक है, तो डायग्राम में आप देख सकते हैं कि मैंने इसे मतलब एक्सप्लेन करने के लिए ऐसे कर रखा है। तो देखिए, एक साइड क्या है मेल और सेकंड साइड क्या है फीमेल। ऐसा क्यों? क्योंकि लैंगिक जनन में दो विपरीत लिंग की आवश्यकता होती है, एक नर तथा दूसरा मादा, यानी कि एक मेल और एक फीमेल। नर भाग से यानी कि मेल पार्ट से नर युग्मक तथा जो फीमेल पार्ट है उससे फीमेल गैमेट यानी कि मादा युग्मक का निर्माण होता है। इन दोनों युग्मकों के मिलने से यानी कि फिजन द्वारा युग्मनज यानी जाइगोट का निर्माण होता है और ये जाइगोट विकसित होकर संतान बन जाता है। जीव सभी द्विगुणित होते हैं। ठीक है, जैसे कि आप यहाँ डायग्राम में देख सकते हैं कि मैंने जो मेल है और जो इस साइड फीमेल है, दोनों के ही बगल में ब्रैकेट में टू एन लिखा हुआ है। तो ये टू एन क्या है आपके भी माइंड में आ रहा होगा। मैं आपको ये चीज़ बता दूं कि जो क्रोमोसोम्स होते हैं, जिन्हें हम हिंदी में गुणसूत्र कहते हैं, तो गुणसूत्र को स्मॉल एन से प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है, तो इसे हम स्मॉल एन से रिप्रेजेंट करते हैं। इसलिए अगर कोई जीव डिप्लॉइड है यानी कि द्विगुणित है, ठीक है, तो उसे टू एन के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं, और जिसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी होती है उन्हें हम सिंगल एन के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, सबसे पहले क्या हुआ कि जो मेल है, मेल पार्ट, तो मेल पार्ट में मियोटिक डिवीज़न हुआ यानी कि अर्धसूत्री विभाजन। ठीक है, इस अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा क्या हुआ कि मेल गैमेट बना और मेल गैमेट में क्या हुआ कि गुणसूत्रों की संख्या आधी ही आई। ठीक है, तो इसीलिए मेल गैमेट के साइड में मैंने स्मॉल एन लिखा हुआ है। स्मॉल एन का मतलब है कि इसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी है। सेम चीज़ फीमेल पार्ट में हुई कि फीमेल पार्ट में भी मियोटिक डिवीज़न हुआ, यानी कि अर्धसूत्री विभाजन हुआ और उसके द्वारा फीमेल गैमेट का फॉर्मेशन हुआ। फिर मादा युग्मक जो बना उसमें भी गुणसूत्रों की संख्या आधी थी, ठीक है। तो अब एक नर युग्मक और एक मादा युग्मक दोनों मिलकर एक जाइगोट बनाते हैं। आप इसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि n plus n equal to two n, ठीक है, कि अगर हम n को n से प्लस करते हैं तो हमारा आंसर क्या होगा, टू एन। तो उसी तरीके से यहाँ पे हुआ कि जब आधे गुणसूत्रों की संख्या मेल गैमेट की और आधे गुणसूत्रों की संख्या फीमेल गैमेट की जब गैमेट्स के मिलने पर उनकी संख्या भी आपस में मिल गई तो जो हमारा जाइगोट बनता है वो द्विगुणित बनता है, उसमें क्रोमोसोम की संख्या बराबर होती है, ठीक है। तो हम इसे भी टू एन से रिप्रेजेंट करते हैं। Chromosomes numbers in human 46। ये जो मानव होते हैं, जो हम इंसान हैं, हम में क्या होता है कि जो क्रोमोसोम्स होते हैं उनकी संख्या 46 होती है, यानी कि बराबर होते हैं, ठीक है। Meiosis always occurs at the time of gamete formation, कि जो मियोसिस डिवीज़न है यानी कि अर्धसूत्री विभाजन हमेशा युग्मक के निर्माण के टाइम होता है, यानी कि अर्धसूत्री विभाजन द्वारा ही युग्मक का निर्माण होता है। So that only half of the chromosomes in the gamete. तो क्या होता है कि जो गैमेट बनता है, जो युग्मक बनता है, उसमें क्रोमोसोम्स की संख्या आधी ही आती है। But after fission of gametes, लेकिन गैमेट्स के फिजन के बाद यानी कि युग्मकों के मिलने के बाद नंबर्स ऑफ क्रोमोसोम्स, जो क्रोमोसोम्स हैं उनकी संख्या are equal in new formated zygote. एक नए बने हुए जाइगोट में युग्मनज में समान क्रोमोसोम्स की संख्या होती है। जाइगोट इज आल्सो डिप्लॉइड, और जो जाइगोट होता है वो भी डिप्लॉइड ही होता है। हालांकि सभी जीव डिप्लॉइड ही होते हैं अधिकतर। <clears throat> टाइप्स ऑफ एनिमल्स, एनिमल्स कितने प्रकार के होते हैं? एनिमल्स दो प्रकार के होते हैं। फर्स्ट बाइसेक्सुअल एनिमल्स, जिसे हिंदी में द्विलिंगी प्राणी कहते हैं। सेकंड यूनिसेक्सुअल एनिमल्स, जिसे एक लिंगी प्राणी कहते हैं। <clears throat> सॉरी, जो फर्स्ट है बाइसेक्सुअल एनिमल, ये क्या होते हैं? When the male and female parts are present together in the same animal, then it is called a hermaphrodite animals और बाइसेक्सुअल एनिमल्स। कहने का मतलब ये है कि जब मेल और फीमेल पार्ट एक ही एनिमल की बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, तो ऐसे एनिमल्स को हर्माफ्रोडाइट एनिमल्स या बाइसेक्सुअल एनिमल्स कहा जाता है, जिसका मेन उदाहरण, मेन एग्जाम्पल है अर्थवर्म और स्पंज, यानी केंचुआ और स्पंज। ये देख, देख सकते हैं आप, मैंने इसको हिंदी में भी लिखा हुआ है डिफिनीशन इसकी। जब एक ही प्राणी में नर व मादा भाग एक साथ उपस्थित हों तो उसे द्विलिंगी प्राणी कहते हैं। फिर सेकेंड आता है unisexual animals. When male and female parts are found in different animals, <coughs> sorry, they are called monogamous animals और यूनिसेक्सुअल एनिमल्स। और इसका मेन एग्जाम्पल है ह्यूमन एंड ऑल मैमेलियंस, यानी कि मानव और सभी स्तनधारी जीव। ठीक है, जब नर व मादा भाग अलग-अलग प्राणियों में पाया जा जाता है तो उन्हें एक लिंगी प्राणी कहते हैं। ठीक है, अब बात कर, करते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक की, जो हमारा टॉपिक है सेक्सुअल Reproduction, उसी में ही आगे एक और टॉपिक है। ठीक है, सेक्सुअल Reproduction प्रोसेस कि जो ये लैंगिक जनन की प्रक्रिया है ये कितनी छोटी-छोटी और प्रक्रियाओं में जाकर के तब ये पूरी होती है। तो यहाँ हम उन छोटी-छोटी प्रक्रियाओं के बारे में स्टडी करने वाले हैं। तो हमारी पहला जो स्टेप है, जो हमारी पहली प्रक्रिया है, फर्स्ट प्रोसेस है, वो है प्री फर्टिलाइजेशन प्रोसेस, मतलब निषेचन पूर्व प्रक्रिया। इसका मतलब ये हुआ कि जो फर्टिलाइजेशन की जो प्रोसेस होती है, जो निषेचन की प्रक्रिया होती है, उसके पहले की प्रक्रिया, यानी कि निषेचन की प्रक्रिया होने से भी पहले और कौन सी प्रक्रिया होती है, उसमें और क्या-क्या होता है। ठीक है, जैसे कि एक, अ, मेल पार्ट है और फीमेल पार्ट है, दोनों में ही अर्धसूत्री विभाजन हुआ और अर्धसूत्री विभाजन के बाद क्या हुआ कि युग्मकों का निर्माण हुआ और युग्मकों का निर्माण होने के बाद में दोनों, अ, मेल और फीमेल जो युग्मक हैं वो दोनों मिल करके युग्मनज बनाते हैं। ठीक है, <clears throat> सॉरी, तो ये पूरा प्रोसेस क्या हो गया निषेचन का।
लेकिन जो ये जो जब दोनों युग्मक मिलते हैं और फिर युग्मनज बनाते हैं, ये तो हो गया निषेचन की प्रक्रिया। लेकिन जब युग्मक जहाँ बन रहे हैं, जहाँ अर्धसूत्री विभाजन हो रहा है, ये, ये वाली जो पूरी प्रक्रिया है, ये है निषेचन के पहले की प्रक्रिया। तो जो हमारा ये फर्स्ट वाला पार्ट है, प्रोसेस है, ठीक है, कि प्री फर्टिलाइजेशन प्रोसेस, निषेचन पूर्व प्रक्रिया, इस प्रक्रिया में हम युग्मकों की फॉर्मेशन के बारे में पढ़ेंगे कि गैमेट्स कैसे बनते हैं, ठीक है। जिसके अंदर में आप देख सकते हैं दो प्रोसेस और आती हैं छोटी-छोटी, पहली गैमेटोजेनेसिस और दूसरी गैमेट ट्रांसफ़र, ठीक है, गैमेट ट्रांसफ़र। तो जो गैमेटोजेनेसिस है इसको हिंदी में बोलते हैं युग्मक जनन, यानी कि युग्मक का निर्माण होना। और जो सेकंड है इसको बोलते हैं युग्मक का स्थानांतरण होना। युग्मक का स्थानांतरण कैसे होता है, मैं आपको थोड़ा सा इंट्रो यहाँ पर देती हूँ कि जो नर युग्मक है, ठीक, ठीक है, वो मादा युग्मक के पास जाता है और उसे फर्टिलाइज करता है, ठीक है। वो उसे जो निषेचित कर रहा है वहाँ उसके पास जाकर, तो ये जो मूवमेंट हो रहा है उसमें, इसको बोलते हैं युग्मक स्थानांतरण, ठीक है। और ये, ये जो युग्मक जनन है वो तो इसके नाम से ही मालूम पड़ रहा है कि युग्मक के बनने की प्रक्रिया को युग्मक जनन कहते हैं, ठीक है। लेकिन युग्मक दो प्रकार के हैं, एक नर युग्मक और एक मादा युग्मक, एक मेल गैमेट और एक फीमेल गैमेट, ठीक है। और दोनों के ही फॉर्मेशन की जो प्रोसेस है वो अलग अलग होती है। एक है पहली स्पर्मेटोजेनेसिस, जिसे हिंदी में शुक्राणु जनन कहते हैं, और ये जो शुक्राणु जनन है ये मेल में होता है, क्योंकि जो शुक्राणु है, जो स्पर्म है, वो मेल गैमेट है, ठीक है। और सेकंड है हमारा ऊजेनेसिस, यानी कि ये होता है फीमेल वाले पार्ट में। ऐसा क्यों? क्योंकि जो, जो ये ओवम होता है, ठीक है, ये ओवम फीमेल गैमेट होता है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं कि युग्मक स्थानांतरण के नीचे मैंने कुछ और आगे लिखा हुआ है, तो वो ये है टाइप्स ऑफ गैमेट्स, युग्मक कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो पहला है आइसोगैमस यानी कि समयुग्मकी, दूसरा एन आइसोगैमस यानी कि असमयुग्मकी, और तीसरा ऊगैमस यानी कि विषम युग्मकी। हम इन तीनों के ही बारे में एक एक करके डिस्क्राइबली अच्छे से स्टडी करेंगे, ठीक है। अब सेकेंड स्टेप जो हमारा सेकेंड प्रोसेस आता है फर्टिलाइजेशन, उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। फर्टिलाइजेशन को हिंदी में निषेचन भी कहते हैं और उर्वरीकरण भी कहते हैं। हाँ, एक चीज़ मैं यहाँ आपको बता दूँ, उसको उर्वरीकरण भी कहते हैं। कभी-कभी क्या होता है ना कि नीट वाले एग्ज़ाम में हो गया या कोई और जो हम मतलब कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स देने जाते हैं, तो वहाँ पर निषेचन या फर्टिलाइजेशन ना लिख करके उर्वरीकरण लिख करके आता है, ठीक है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, उर्वरीकरण का मतलब भी निषेचन ही होता है। ठीक है, तो हाँ, अब यहाँ बात करते हैं निषेचन प्रोसेस की। तो ये जो प्रक्रिया है ये भी दो प्रकार से होती है। फर्स्ट देख सकते हैं आप एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, जिसे हम हिंदी में बाह्य निषेचन कहते हैं, और जो सेकेंड है इंटरनल फर्टिलाइजेशन, इसे हम अंतः निषेचन कहते हैं। ठीक है, बाह्य निषेचन कैसे होता है, मैं दोनों का ही यहाँ थोड़ा थोड़ा इंट्रो आपको देती हूँ। तो जो फर्स्ट वाला है बाह्य निषेचन, इसका मतलब ये है कि वह निषेचन जो जीवधारी के शरीर के बाहर होता है उसे बाह्य निषेचन कहते हैं। जैसे कि एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको देती हूँ। कुछ मछलियों में बाह्य निषेचन होता है, तो जिन मछलियों में होता है उनमें से मान लीजिए कि जो फीमेल फिश है उसने क्या किया कि अपने ओवम जो है शरीर से बाहर रिलीज़ किए, निकाले, ठीक है। फिर पीछे से क्या करती है, जो जो मेल फिश होती है वो जो है अपने स्पर्म उन्हीं ओवम पर रिलीज़ कर देती है। तो वो जो स्पर्म है वो ओवम से जैसे ही अटैच होते हैं वो ओवम फर्टिलाइज हो जाते हैं, यानी कि जो वो ओवम होते हैं, जो वो अंडाणु होते हैं, वो निषेचित हो जाते हैं। ठीक है, तो वहाँ से युग्मनज बनता है बाहर ही, शरीर के बाहर ही ये पूरी प्रक्रिया होती है। ठीक है, युग्मनज बनता है और फिर उसके बाद में भ्रूण और फिर एक नई संतान बन जाती है। ठीक है, तो ये प्रोसेस हो गई शरीर के बाहर होने वाली, जिसे हम बाह्य निषेचन कहते हैं, यानी कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। फिर सेकंड आता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन। इंटरनल फर्टिलाइजेशन जो है ये ऐसे निषेचन की प्रक्रिया है जो जीवधारी के शरीर के अंदर होती है और ज़्यादातर अंतः निषेचन स्तनधारी जीवों में पाया जाता है। ठीक है, तो सी पार्ट की बात करते हैं। इसमें क्या होता है, जो हमारा थर्ड प्रोसेस है वो है पोस्ट फर्टिलाइजेशन प्रोसेस, मतलब निषेचन पश्च प्रक्रिया। यानी कि हमने अभी तक जाना कि जो तीन स्टेप होते हैं वो कौन-कौन से। पहला प्रोसेस होता है हमारा निषेचन के पूर्व होने वाली प्रक्रिया, फिर सेकंड आता है हमारा स्टेप निषेचन, फिर थर्ड हमारा स्टेप आता है कि निषेचन के बाद कौन सी प्रक्रिया होती है। निषेचन के बाद क्या हुआ कि युग्मनज तो हमारा बन ही चुका था निषेचन में, तो अब क्या होता है थर्ड वाली प्रक्रिया में जो युग्मनज हमारा बना था, जो जाइगोट बना था, उसमें क्या होता है माइटोसिस डिवीज़न होता है, माइटोटिक डिवीज़न होता है। ठीक है, यानी कि समसूत्री विभाजन। और वो समसूत्री विभाजन होने के बाद में एम्ब्रियोजेनेसिस की प्रक्रिया होती है। एम्ब्रियोजेनेसिस को हिंदी में भ्रूणोद्भव कहते हैं। इसका अर्थ होता है भ्रूणोद्भव का भ्रूण का निर्माण होना, एम्ब्रियो का बनना, जहाँ से एम्ब्रियो का निर्माण होता है, फिर वो एम्ब्रियो में धीरे-धीरे कोशिकाएं आगे डेवलप होती हैं, फिर ऊतक बनते हैं, ऊतक बनने के बाद अंग बनते हैं, फिर अंग बनने के बाद पूरा शरीर, इसी तरीके से करके पूरा एक संतान नया बन जाता है। ठीक है, तो ये पूरा इंट्रो हो गया सेक्सुअल Reproduction प्रोसेस का। और इस पूरी प्रोसेस में ये जितने भी पार्ट्स हैं जिसका मैंने अभी एक एक हेडिंग का भी आपको सिर्फ और सिर्फ मैंने इंट्रो इंट्रो दिया है, ठीक है। लेकिन मैं सभी को वन बाय वन करके ब्रीफली डिस्क्राइब करूँगी, एक्सप्लेन करूँगी अपने आने वाली नेक्स्ट वीडियो में, यानी कि पार्ट फोर में, ठीक है। तो मेरी आज की वीडियो बस यहीं तक। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। सॉरी, बीच में कॉल आ गई। <laughs> Thank you.